सबका हमारे चैनल शिवागू पर स्वागत है और इस वीडियो में हम आपको बताने चाह रहे हैं यह दिखे यह oval शेफ परद शिर्व है धोनों के शेफड डिफ्रिंट का फरक है अफेक्ट तो स्य ही होता तो इसके फायदे क्या है पारद कश खिवल यंखे अब ऑक खड़ा ही पूझा किया जाता है तो इसका जो ना那 संत है वह आपको स्टेंड होता है तोस्ता से बनाया जाता है चांदी में रखें तो बड़ी बहुत अच्छी बात है तांबे का मिला तो चलेगा इस्टील का भी मिलेगा तो भी आप रख सकते हैं तो ये आपको अपनी छमता के साब से रखना है अब इसका महत्व क्या है देखे प्राचीन ग प्रण्थ है उसमें मिलता है शिव पुरान में पारद को शिव का विर्य का गया है विर्य बीज है जो संपुर्णे जीवों के उत्पत्ती का कारट है पारद मतलब Mercury in English and it is considered to be the purest form of shivilling or Lord Shiva it is said that having पारद shivilling is equivalent to performing पूजा और बारा जूतरलिंग पारा जूतरलिंग के आपने पूजा किर लिए यदि आपने पारद shivilling की पूजा की तो ये इसका मात्व है पारद एक तरह के अक्ले में धातु है जो ठोस होकर भी द्रव्य रूप में रहती है अक्ले में द्रव्य रूप हो रहता है जिससे ठोस में कनवर्ट किया जाता है और इसे रसराज कहा जाता है तो यदि इस पारे की धातु से कोई shivilling का निर्मान किया जाता है तो उसे पारद shivilling कहता है पारे को शुद्द करके विशिस प्रक्रियाओं द्वारा ठोस रूप देकर shivilling का निर्मान किया जाता है और हमारे सास्त्रों में हमारे पुरानों में इस पारद shivilling में साच्छात भगवान शिव का वास होता है शिव रूप में इसकी पूजा करने से कई गुना शिव भक्ती का फल प्राप्त होता है पारद के गनेश जी पारद के लक्षमी जी पारद के कुबेर जी इन सब की पूजा वाब करते हैं दिपावली पे तो बहुत ज़्यादा फल मिलता है तो घर में पारद शिव लिंग सौभाग, शान्ती, स्वास्त और सुरक्षा के लिए अत्तधिक सौभाग गिसाली होता है यह पूरा फॉर्म है पूरा फॉर्म जो है पूरी सुष्टी का फॉर्म है दुकान, ओफिस और फैक्टरी में वैपार को बढ़ाने के लिए पारद शिव लिंग का पूजन एक अचुक उपाय है फाइदे बहुत हैं इसके आपकी सभी एक्षाएं पूरी होती है पारद शिव लिंग के लिए किसी प्रान परतिष्टा की आवश्रकता नहीens होती है देखिए सिद्ध पारद शिव लिंग भी लोग मतलब बेचते हैं हम भी रखते हैं तो हम यही करते हैं कि पंडितों के दवारा, मंत्रों के दवारा हम इसे कर लेते हैं अभी इसके दर्शन मात्र से आपकी सभी इच्छाएं पूरी हो जाती है इनकी पूजा करने से स्वास्त और धनियश की जो इच्छा है वो पूरी होती है कोई तंत्रमंत्र आपके ऊपर कर ले तो यह तंत्रों का काठ है पारद का शिव से साक्षाथ संवंध होने से इसका अलगी महात्मे है तो इसका जो महत्व है अब शब्दों में बकानी नहीं कर सकते है अब इसकी जो निर्मान है ये तो चलो आज लोग करते हैं बहुत नकली भी मिलते हैं बहुत सारी चीजें तो उसमें इजादेतर तो कुछ ना कुछ पारेकांस तो रहता ही है इतना ही है तो ये जो शिवलिंग है एक घर से बुरी शक्तियों को बचाता है किसी बीतरा का जादू, टोना, टोटका घर के सदस्यों पर होने से रुकता है परिवार के सदस्यों का सीम शान्ती और सौभागी की प्राप्ती होती है ये घर के सभी प्रकार के वास्तु दोस्ट को दूर करता है अगर घर का कोई सदस्य बीमार हो चाए तो उसे पारद शिवलिंग पर अभिशे क्योवा पानी आप हलका सा उसके पर शुड़क दीजिए हलका सा एक बूंद ही आप पूरे गलास में मिला कर पिला सकते हैं तो कि पारद जो होता है आप पी नहीं सकते हो मतलब डिरेक्ट नहीं मतलब जल से आपने सनान करवाया उसमें से एक बूंद लेकर आप नॉर्मल पानी में पिला सकते हो यह हलका सा आपने सेटा दिया यदि बहुत प्रशंड तांत्रिक प्रयोग या कालम रित्यू या वहां दुर्गटना योग हो तो ऐशा शुद्ध पारद शिवलिंग उसे अपने ऊपर ले ले लेता है तो ऐसी स्थिती में यह अपने आप टूट जाता है और साधा की रक्षा करता है यहां तक इसमें शक्ति होती है ऐसी धारना है कि जो भक्त पारद शिवलिंग की पूजा करते हैं उनकी रक्षा स्वे महा कल और महा काली करते हैं परिवार में शुक्षांती तो रहती ही रहती है जब आप शावन में इसकी पूजा करते हैं जो उसका महतु और बढ़ जाता आपको फल और मिलता है Offering prayers of पारद शिवलिंग helps even childless couples to conceive Any person who has established पारद शिवलिंग at their home will have their life filled with money, happiness and will be freed of bad effects and even untimely death It develops mind power to attain a strong will which is good for growth of both physical health and mind Parash Shivaling benefits worship and it harmonizes the relationships among all the members of the life It is said in Brahma Purana that whoever worships Mercury Shivaling devotedly gets full worldly pressure and at last attains a supreme destination salvation तो धन्यवाद आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीशिए धन्यवाद सब्सक्याओ करें धर पोस्सक्राओिस छो चन्यवाद सब्सक्राइब करें भ झाल झाल